क्वाड्रेटिक फंक्शन दिया गया है आपका, ध्यान से सुनिएगा, एक क्वाड्रेटिक फंक्शन है जिसके जीरोज, क्वाड्रेटिक फंक्शन होता है quadratic polynomial function. Quadratic polynomial function इसलिए बोला गया है इसको कि इसकी हाईएस्ट पावर कितनी है, इसकी हाईएस्ट पावर है टू, कितनी है टू, हाँ, तो इसलिए यह क्वाड्रेटिक हो गया है और इक्वल टू जीरो नहीं है, मतलब वाई वाई में डिफाइन किया है तो ये फंक्शन है। तो आपको क्या गिवन है, ध्यान से सुनिएगा, आपकी आपके पास गिवन है कि y equal to y equal to a x square plus b x plus c, और इसने बोला है कि a zero नहीं है, a zero नहीं है, बिल्कुल जीरो हो ही नहीं सकता क्योंकि लीडिंग कोएफिशिएंट कभी भी जीरो नहीं हो सकता, और ए बी सी क्यों है, कोई दिक्कत नहीं है, हमारे कोई आपत्ति नहीं है। तो इसके जीरोज होंगे, दो जीरोज होंगे, है ना, इसके जीरोज होंगे जिसको हम एक अल्फा बोल देंगे, चलो कोई दिक्कत नहीं है। एक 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 जीरोज दिया है इसने, alpha equals to tan pi by twelve है, टेन पाई बाई ट्वेल्व। अच्छा यहाँ समझा देता हूँ, पाई बाई एट कितना होता, पाई बाई फोर कितना होता है, पाई बाई फोर होता है आपका फोर्टी फाइव डिग्री। अच्छा पाई बाई ट्वेल्व कितना हो जाएगा, इसका डिवाइड कर देंगे थ्री से, थ्री से डिवाइड करते ही ये हो जाएगा फिफ्टीन डिग्री। तो ये है आपका टेन फिफ्टीन डिग्री। और टेन फिफ्टीन डिग्री क्या होता है आपका, ध्यान से सुनिएगा, वो होता है टू माइनस रूट थ्री। मैं बता देता हूँ आपको, टू माइनस रूट थ्री। अच्छा इसने ऐसे बोला है कि zero tan pi by twelve है एंड पासिंग थ्रू, है ना, one comma two and quadratic polynomial क्या होगा। क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल क्या होता है इसके बारे में हम बात में आपको यहीं दिखा देता हूँ। क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल होता है आपका y equals to x minus alpha x minus beta, और यहाँ आपका होता है a। भूल तो नहीं गए हो ना आप, a, हाँ, क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल। तो इसका एक जीरो हो गया टू माइनस रूट थ्री, और जो कि इरेशनल है, जो कि इरेशनल है, अगर इरेशनल है तो इसका दूसरा जीरोज क्या हो जाएगा, बीटा, वो हो जाएगा two plus root three, two plus root three. ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। अब क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल किस तरीके से लिखा जाएगा, थोड़ा सा लेवल का क्वेश्चन है, जेई एडवांस लेवल और जेई में आया हुआ क्वेश्चन है, लेवल जेई एडवांस टाइप का है। अच्छा ध्यान से सुनिएगा, y है आपका a x minus alpha, x minus alpha की वैल्यू हो गई आपकी टू माइनस रूट थ्री और यहाँ x minus beta, x minus beta के टू प्लस रूट थ्री, क्योंकि इरेशनल रूट है इसलिए कॉन्जुगेट पेयर में होंगे, कॉन्जुगेट पेयर में है और कॉन्जुगेट पेयर में है तो इसका कॉन्जुगेट ये बन गए हैं। हाँ जी, अब सुनिएगा सर, ये पॉइंट किस लिए दिया गया है? ये पॉइंट आपको इसलिए दिया गया है, ये पॉइंट आप यहाँ रखोगे, किससे पास हो रहा है? वन कोमा टू से। अगर ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इस पॉइंट से पास होती है वन कोमा टू से तो इसको सेटिस्फाई करती है। अगर कोई भी सर्कल या कोई भी इक्वेशन या कोई भी पैराबोला, कोई भी कुछ भी जो आपकी स्ट्रक्चर होती है थ्री डी, वो किसी पॉइंट से पास होती है तो वो पॉइंट जो उस स्ट्रक्चर के इक्वेशन होती है उसको क्या करता है, सेटिस्फाई करता है, है या ना? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है तो आगे बोलिएगा। अगर ये इसको सेटिस्फाई करती है तो रखिएगा, y की जगह टू रखेंगे, इक्वल्स टू ए, यहाँ हो जाएगा x की जगह one minus two minus root three और ये one minus two plus root three. इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ से a मिलेगा और a की वैल्यू बताइएगा मेरे को तुरंत सोल्व करके, a की वैल्यू बताइएगा। हाँ मैं लिख देता हूँ यहाँ, this point passing through, हाँ इस पॉइंट से पास होती है तो a की वैल्यू बताइएगा भाई तुरंत। हम्म शाबाश। हम्म जो बच्चे नहीं सोल्व कर रहे हैं उनको भी बतानी चाहिए कि ए की वैल्यू क्या आती है। हाँ जी, बहुत अच्छी बात है, ए की वैल्यू माइनस वन बता रहे हैं सारे बच्चे। अगर ए की वैल्यू वन है तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो जाएगा y equals to minus one x minus two minus root three और x minus two plus root three, ये आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो जाएगा।